दोस्तों, अकाउंट के कोर्स को प्रैक्टिकल किस तरीके से सीखा जाता है इसकी सीरीज हमारी ये कंटिन्यू है और आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हम Sale Voucher को देख के उसकी Journal Entry हम कैसे बनाएंगे और Journal Entry बनाने के बाद में उन सभी लेजर्स की एंट्री उनके मैनुअल लेजर बुक्स में एंट्री किस प्रकार करी जाती है। तो दोस्तों, इससे पहले हमने जो हमारे प्रीवियस वीडियो थे, पार्ट वन का जो वीडियो था, उसमें हमने सीखा था कि हम Purchase Voucher को देख के Journal Entry कैसे बनाते हैं और बाद में उसकी लेजर बुक में किस तरीके से पोस्टिंग करते हैं। और आज ये हमारा सेकंड पार्ट है वीडियो का और इसमें हम Sale Voucher की एंट्री करना सीखेंगे। और हम आज की इस वीडियो में स्पेशल ये भी सीखेंगे कि हम वाउचर को देख के कैसे पता करेंगे कि ये जो वाउचर है ये हमारा Sale Voucher है या फिर ये हमारा Purchase Voucher है, कैसे हमें पहचान करनी होगी और वाउचर को देख के हमें कैसे पता लगाना है कि इसमें से कितने लेजर हमारे Journal Entry से बनने वाले हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो सारी ये प्रैक्टिकली रहने वाली है। अगर आप भी अकाउंट्स के प्रैक्टिकल कोर्स को सीखना चाहते हो, कंप्लीट कोर्स सीखना चाहते हो, तो इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट देखना। इस वीडियो का कोई भी स्टेप आप स्किप मत करना और इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा अपने उन दोस्तों के साथ शेयर भी करना जो आपके फ्रेंड्स अकाउंट्स का कोर्स सीखने के इच्छुक हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करिए तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो चल रही है वो स्मार्ट एंटरप्राइजेस की चल रही है। इससे पहले हमने एक जून दो हज़ार इक्कीस की जो Journal Entry थी वो हमने बनाई थी और आज हम बनाने वाले हैं दो जून दो हज़ार इक्कीस की। और दो जून में हमारे पास वाउचर क्या है उसको हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो ये जो वाउचर है ये हमारा एक जून दो हज़ार इक्कीस का है, तो इसकी हमने पोस्टिंग पहले कर दी है। और अब ये हमारे पास है सेल इनवॉइस जो कि है दो जून दो हज़ार इक्कीस का, इसकी एंट्री हम करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें इस बात का पता लगा लेते हैं कि हमें को कैसे पता चलेगा कि ये वाउचर हमारा सेल का है या फिर परचेज का है। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा जो फर्स्ट वाउचर था, अब देखते हो, अब सबसे पहले इस पे हेडिंग पे नाम किसका है, श्री श्याम ट्रेडर्स का। और यहाँ पर कस्टमर कौन है, स्मार्ट एंटरप्राइजेस। अब यानी कि श्री श्याम ट्रेडर्स ने स्मार्ट एंटरप्राइजेस को सामान सेल किए, तो इसका मतलब बेचने वाला तो हो गया श्याम ट्रेडर्स और खरीदने वाला हो गया श्याम एंटरप्राइजेस। अब हमारी जो बुक चल रही है, जैसा कि हम इस डे बुक में देख रहे हैं, भी बुक्स ऑफ स्मार्ट एंटरप्राइजेस, यानी कि स्मार्ट एंटरप्राइजेस की तरफ से हम इसकी एंट्रियां कर रहे हैं। तो सेकंड इनवॉइस इसको देखें तो अब यहाँ पर आप देख रहे हो जो स्मार्ट एंटरप्राइजेस का जो नाम है वो ऊपर आपको इस हेडिंग में शो कर रहा है। अब उसका जो कस्टमर का नाम है सुदेश कुमार, वो अब आपको कस्टमर नेम में शो करेगा। अब यहाँ पर नेम की जगह कस्टमर नेम भी हो सकता है, पार्टी नेम भी हो सकता है या सीधा ओनली नेम भी हो सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर जो भी रहेगा हेडिंग के बाद में नाम है, इसका मतलब वो उसका कस्टमर है। इसका मतलब अब स्मार्ट एंटरप्राइजेज ने इस सुदेश कुमार को ये जो सामान है वो सेल किया है। ये जीएसटी का इनवॉइस है, तो कैसे एंट्री होगी हम इसको देखते हैं।
तो हम चलते हैं डे बुक पे और Journal Voucher पे। तो दो तारीख हमने लगा दी है। तो सबसे पहले हमें इस बात को समझना भी जर्नल एंट्री बनेगी क्या। अब Journal Entry Sale Voucher में होता क्या है, इस Sale Voucher की कंडीशन में जो गुड्स होता है यानी कि जो सामान होता है वो हमारे बिजनेस से जाता है, यानी कि हमारी दुकानदारी से सामान जा रहा है। अगर सामान, अगर पैसा हमारे बिजनेस से यानी कि हमारी दुकानदारी से जा रहा होता है तो हम उसको हमेशा क्रेडिट करते हैं और फिर उसको जो सामान हमारे से परचेज कर रहा है, उधार खरीद रहा है हमारे से। अब जैसा कि सुदेश कुमार को हमने सेल किया तो इसका मतलब खरीदने वाला कौन हो गया, सुदेश कुमार। तो सुदेश कुमार को हम करेंगे यहाँ पे डेबिट। तो यानी कि हर वाउचर में डेबिट होना है और क्रेडिट भी होना है, तो दोनों साइड आपकी बिल्कुल इक्वल रहती है। तो सबसे पहले हम सुदेश कुमार को डेबिट करेंगे। कितने रुपए से डेबिट करेंगे, जो इनवॉइस की नेट अमाउंट होती है, जैसे ग्यारह हजार पाँच सौ पैंसठ रुपए, इतने रुपए हमने सुदेश कुमार से लेने, यानी कि इतने रुपए का सामान हमने इसको सेल किया है। तो Journal Entry जो बनने वाली है इसकी, सबसे पहले हम डेबिट करेंगे सुदेश कुमार को। तो जो हमारा सुदेश कुमार अकाउंट डेबिट रहेगा, कितने रुपए से डेबिट होगा वो उसकी इनवॉइस की नेट अमाउंट से, नेट अमाउंट है इसकी ग्यारह हजार पाँच सौ पैंसठ। अब रही बात क्रेडिट की, भी अब डेबिट तो कर दिया, अब क्रेडिट किसको करेंगे, क्रेडिट हम करेंगे सामान को। अब सामान को करेंगे तो सामान भी हमारे पास अलग अलग जीएसटी टाइप का है, यानी कि बारह परसेंट का भी सामान हमने सेल किया और अठारह परसेंट वाला भी गुड्स हमने सेल किया है, तो हमें दोनों की टैक्सेबल वैल्यू अलग अलग लिखनी पड़ेगी। तो आपने जर्नल बुक में बुक्स को देखा होगा भी Sudesh Kumar account debit to sale, बिल्कुल सेल हुई है, लेकिन ये सेल प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो सेल ये अलग अलग मतलब परसेंटेज वाइज हुई है, कोई एक टाइप की सेल नहीं है। अगर आपकी सारी एग्जाम्प्ट सेल होती तब तो हम मान लेते भी टोटल वन टाइप की सेल है, यहाँ पर मल्टी टाइप की सेल हो रही है ये जीएसटी बारह परसेंट और अठारह परसेंट की। तो जो बारह परसेंट की जो टैक्सेबल वैल्यू है जीएसटी की वो है सैंतीस सौ तिरसठ रुपये और थर्टी नाइन पैसा। तो सैंतीस सौ तिरसठ रुपये और उसके बाद में थर्टी नाइन पैसा। तो ये जो वैल्यू है ये रहेगी। भी हमारा जो बिजनेस चल रहा है वो आप यहाँ पे देखो, हमने परचेज की एंट्री के दौरान हमें कंप्यूटर पार्ट जीएसटी बारह परसेंट का लेजर हमने बनाया था, तो अब ये इसका सपोजिट सेल का लेजर बन जाएगा। जैसे कि भी कंप्यूटर पार्ट्स जीएसटी बारह परसेंट, ओके, हम इसको आगे सेल, और उसके बाद में इस इनवॉइस में हमारे पास जीएसटी 18% का भी है, इसको हम थोड़ा और जूम कर लेते हैं यहाँ से। तो 18% वाला छः हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये और इक्यासी पैसे, क्योंकि टैक्सेबल वैल्यू ही लिखनी है आपको, नेट वैल्यू अभी नहीं लिखनी क्योंकि ये टैक्सेबल इनवॉइस है। तो अब हमारे पास इसमें रहेगा जी कंप्यूटर पर जीएसटी 18% सेल, और इसकी जो वैल्यू है वो बासठ सौ अट्ठाईस रुपये और एटी वन पैसा। अब उसके बाद में ये जो सेल की जो वैल्यू वो तो हमने लिख दी। अब इसके बाद बात बात आती है टैक्स की, तो टैक्स के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे सीजीएसटी टैक्स और एक रहेगा एसजीएसटी टैक्स। तो अब सीजीएसटी टैक्स की वैल्यू इनवॉइस में है सात सौ छियासी रुपये और चालीस पैसे, और सेम इसका इक्वल ही रहेगा एसजीएसटी टैक्स का भी सात सौ छियासी रुपये और चालीस पैसे। अब हम दोनों साइड का टोटल लगा के देखेंगे भी जो डेबिट साइड का टोटल और क्रेडिट साइड का टोटल वो बराबर इक्वल हो रहा है या नहीं हो रहा। तो हम इसको ऑटो सम से यहाँ से कर लेंगे और इस साइड का भी टोटल हम ऑटो सम से कर लेंगे। अभी आप यहाँ पर देख रहे हो दोनों का ऑटो सम का टोटल लगाने के बाद में ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंसठ और ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंसठ दोनों साइड का इक्वल आया है। ये तो इक्वल आना ही है। अब बात आती है, ये तो थी इसकी Sale Voucher को देख के इसकी Journal Entry बनाना। अब बात आती है भी हम इसको अलग अलग लेजर में इसकी पोस्टिंग कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम चलते हैं हमारे लेजर बुक पे। अब लेजर बुक में अब हमारे पास सबसे पहले आपको Journal Entry से ही ये बात तय करनी है भी आपका कौन कौन से लेजर में क्या क्या अमाउंट जानी है। तो हम शुरुआत से देखें तो सबसे पहले हमें एक सुदेश कुमार का लेजर बनाना पड़ेगा। तो सुदेश कुमार का लेजर बनाने के लिए हम लेजर बुक पे जाएंगे और बिल्कुल एंड में हमने ये सुदेश कुमार का लेजर बना रखा है और यहाँ पर हम लगाएंगे डेट, जिस डेट की वो एंट्री है 2021। अब पर्टिकुलर्स में हम इनका इनवॉइस नंबर भी यहाँ पर लिखेंगे भी, इसकी जो नरेशन इसका जो बनने वाला है भी गुड्स सेल विद इनवॉइस का जो नंबर है, ये इनवॉइस स्मार्ट इंटरप्राइजेस के लिए फर्स्ट ही है, तो इसकी जो एस ई जीरो जीरो वन हम इसका इनवॉइस में भी देख लेते हैं, जो इसका इनवॉइस नंबर है वो आप देख रहे हो S E zero zero one, क्योंकि शुरुआत फर्स्ट इनवॉइस से होती है तो ये जीरो जीरो वन का नंबर आएगा। तो अब ये लेजर बुक में भी यहाँ पर इनवॉइस नंबर S E zero zero one हम यहाँ पर लिखेंगे। अब उसके बाद में अमाउंट यहाँ पे डेबिट अमाउंट में लिखेंगे, क्योंकि इसकी जो अमाउंट है वो Journal Entry में हमने डेबिट में ही लिखा था, डेबिट साइड के कॉलम में ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंसठ का, तो ये तो डेबिट साइड में। अब इसका मतलब इस Journal Entry के आधार पे ये जो लेजर है ये हमारा अब क्लियर हो चुका है। अब बात आती है कंप्यूटर पार्ट जीएसटी 12% सेल का। तो 12% सेल का जो लेजर है वो हमारे पास ऑलरेडी बने हुई है, जैसे कि हमारा कंप्यूटर पार्ट जीएसटी 12% का है, तो हम इसको यहाँ पे डेट लगाएंगे दो छः की, और उसके बाद में हमने ये गुड्स किसको सेल किया, सुदेश कुमार को। तो हम यहाँ पर डिटेल भी देख सकते हैं, सुदेश कुमार, और इसका इनवॉइस का जो नंबर है वो एस ई जीरो जीरो वन है। और अब ये इसके अमाउंट के लेजर के क्रेडिट के कॉलम में इसकी वैल्यू हम लिखेंगे और वैल्यू इसकी बारह परसेंट सेल की जो है सैंतीस सौ तिरसठ रुपये और उनतालीस पैसे, ये हमने यहाँ पर लिख दिया है। और इसी तरीके से अब अठारह परसेंट की भी सेल है तो अठारह परसेंट की सेल में भी सेम ही डाटा ये रहना है, तो हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे क्योंकि दो छः का है सुदेश कुमार का इनवॉइस सेल हमने किया और इनवॉइस जीरो जीरो वन है, और इसकी जो क्रेडिट साइड की जो वैल्यू रहेगी वो छः हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये और इक्यासी पैसे। और उसके बाद में अब जो हमारा लेजर है तीसरा सी जी एस टी टैक्स का, तो सी जी एस टी टैक्स का भी लेजर हमने यहाँ पर बना रखा है और इसमें भी सेम वही डाटा आना है जो इसका डेट और पर्टिकुलर है, बिल्कुल इक्वली रहेगा सभी में। और इसके हम क्रेडिट के कॉलम में हम लिखेंगे सात सौ छियासी रुपये और चालीस पैसे। और सेम ये डाटा हमारा अब एस जी एस टी के का जो हमारा लेजर है इसमें हम लिखेंगे और इसको हम यहाँ से पेस्ट कर देंगे और लेजर हम यहाँ से इसको एस जी एस टी में करना है। तो इस तरीके से हमने जर्नल एंट्री से हमने लेजर में पोस्टिंग करी है। अब बात आती है जो हमारा ये बिल्कुल एंड का जो कॉलम होता है ये हमारे किसके लिए होता है। अब क्लोजिंग बैलेंस का मतलब डेबिट और क्रेडिट इसमें से प्लस माइनस करने के बाद में कितना कुछ शेष बचता है। अब अगर हम इसकी बात करें क्लोजिंग बैलेंस, अब यहाँ तक जो C G S T S G S T tax की अगर बात करें, भी एस जी एस टी टैक्स का जो बैलेंस है वो यहाँ तक है पैंतीस सौ बासठ रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसा। अब उसके बाद में सात सौ छियासी रुपये हमारा सेल का आउटपुट टैक्स बन चुका है। तो अब इनपुट में से ये लेस हम करेंगे इसको, अगर माइनस इसको करेंगे तो इसका मतलब इसका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो सत्ताईस सौ छिहत्तर रुपये और छप्पन पैसे अभी भी हमारा एक्सेस आ रहा है। तो अब यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिखाई देता है डी आर या फिर सी आर, यानी कि ये जो बैलेंस चल रहा है ये डेबिट चल रहा है ये क्रेडिट चल रहा है। तो आपको देखना है भी अगर आपकी डेबिट साइड ज़्यादा है क्रेडिट कम है तो ये बैलेंस हमेशा डेबिट चलेगा, डेबिट कम है क्रेडिट ज़्यादा है तो ये जो बैलेंस है वो क्रेडिट साइड में चलेगा। ये आपको अपने इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग देखना है। तो ये भी हमारा डी का बैलेंस है और ये भी डी का बैलेंस है। तो हम इसको भी आगे पूरी डिटेल के साथ समझेंगे जब हमारे पास काफ़ी सारा डाटा इकट्ठा हो जाएगा और जब हम ट्रायल बैलेंस तक जाएंगे तब इसकी सारी कहानी हमें अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों ये था आज हम इस Sale Voucher को देख के जर्नल एंट्री बनाना, क्योंकि दोस्तों अगर आप अकाउंट्स को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो तो आपको कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखने से पहले मैनुअली जर्नल एंट्री का नॉलेज होना जरूरी है, और वो भी ओरिजिनली रियल प्रैक्टिकल वाउचर को देख के, न कि किसी लाइन को देख के।
क्योंकि जब भी आप कहीं पे अकाउंटिंग जॉब करोगे तो वहां पर आपको कोई लाइन लिखी हुई नहीं, बल्कि इस टाइप के वाउचर आपको दिए जाएंगे जहां पर आपको अकाउंटिंग मेंटेन करनी होगी। अगर आपने मैनुअल अकाउंटिंग को अच्छी तरीके से सीख लिया तो आपको जब भी आप कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखोगे, टैली, बीजी वगैरह कोई भी, तो आपको वहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हम इन्हीं वाउचर से आपको भी मैनुअल वाउचरों से हम प्रैक्टिकल तरीके से टैली सॉफ्टवेयर में और बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में कैसे इनकी एंट्री करते हैं और बाद में हमने ये जो मैनुअली लेजर हमने बनाए हैं इनके साथ उनका बैलेंस हम किस तरीके से टैली करेंगे ये भी आपको सिखाएंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारा जो प्रीवियस पार्ट फर्स्ट है इस वीडियो का वो नहीं देखे तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखना भी परचेज वाउचर को देख के Journal Entry कैसे बनाते हैं और Journal Entry से हम लेजर में पोस्टिंग कैसे करते हैं, तो उन वीडियो को भी आप एक बार जरूर देख लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।